नमस्ते एंड welcome friends, मेरा नाम रेणु है। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे हैक्स शेयर कर रही हूँ जो हमारी डेली लाइफ और लाइफस्टाइल से रिलेटेड हैं। वो डेफिनेटली आपके लिए यूजफुल हैं, लेकिन उनके लिए आपको पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है, बल्कि इनसे आपके पैसे सेव होंगे। मैं इस चैनल पे लाइफ के हर पहलू से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
बच्चों के स्कूल से, ऑफिस से, सोसाइटी से या गवर्नमेंट ऑफिस से हमारे पास जब भी कोई नोट आता है, कुछ की डेट तो बहुत बाद की होती है, तो हमें उन्हें तब तक संभाल के रखना होता है। तो मोस्टली ये हमसे खो जाते हैं और या अगर हम कहीं रख देते हैं तो रख के भूल जाते हैं और फिर उनकी डेट निकल जाती है। तो इसके लिए मेरे पास टोटल 3 हैक्स हैं। पहला, या तो आप उसकी फ़ोटो लेके घर के किसी और फैमिली मेंबर को व्हाट्सएप कर दीजिए, आप दोनों के पास रहेगा, इजी टू रिमेंबर। दूसरा, आप किसी अलमारी में मैग्नेट के साथ इसको स्टिक कर सकते हैं। ये मेरा बुक सेल्फ है, मैं इसी पे सारे इंपॉर्टेंट नोटिस रखती हूँ। बुक सेल्फ के पास मैं लगभग डेली ही जाती हूँ, दिन में 2 बार जाती हूँ, तो मेरे ध्यान में रहता है। तीसरा ये कि आप मोबाइल में जो कैलेंडर होता है वहाँ पे इसका रिमाइंडर डाल सकते हैं। इवन आप अलार्म सेट कर सकते हैं कि उस ड्यू डेट के कितने दिन पहले आपको अलार्म रिमाइंडर दे। इस तरह से आप डेटा को काफ़ी अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। Origami, craft paper, colour paper, ऐसे बहुत सारे हम पेपर बच्चों की एक्टिविटी के लिए लाते हैं और फिर कट करके उनके कुछ इस तरह के पीसेस बचते हैं जिन्हें हमें फेंकना पड़ता है। आप इनको इस तरह से सेग्रीगेट कीजिए कि सारे कलर्स दिखते रहें और उनको किसी और पॉलीथीन या बैग में स्टोर कर लीजिए। तो अगली बार जब भी एक्टिविटी होगी, अगर छोटे पीसेस की ज़रूरत है तो हम यही पेपर यूज़ करेंगे। स्कूल में ही नहीं, इवन घर में भी आप इन पेपर का बहुत सारा यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। हमारे घर में ऐसे बहुत सारे Cable होते हैं, मे बी बच्चों की टॉय कार के, हमारे कैमरेज के या मोबाइल चार्जर, वो भी अलग अलग टाइप के पिन होते हैं। इन सब का यूएसबी तो सेम होता है, बट एंड पॉइंट जो होता है, जो डिवाइस से कनेक्ट होता है, वो सबके अलग होते हैं। अब कौन सा Cable किसके लिए है, वेरी डिफिकल्ट टू रिकॉग्नाइज। इनको ऑर्गेनाइज करने के लिए आप बच्चों के इस तरह के प्लेइंग कार्ड्स या इवन जो हमारे क्लोथ्स के प्राइस टैग होते हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हैं।
पंचिंग मशीन से आप दोनों तरफ उसको होल्ड कर दीजिए। जो अभी मैंने क्राफ्ट पेपर स्टोर किया तो उसी में एक ये वाइट पेपर था, तो उसको आप कट करके इसमें लेबलिंग कर सकते हैं। इवन आप कलर पेपर का भी यूज कर सकते हैं और सुंदर दिखेगा। यहाँ पे मैंने पेपर चिपका दिया। अब इस पे मैं Cable को इस जो होल बनाया है उस पे रोटेट करते हुए यहाँ पे जो बिग पोर्शन है उसको फंसा दिया। अगर रोटेट करते करते एंड में आपको लगता है कि वो होल तक नहीं पहुंच रहा है तो आप कहीं साइड में और पंचिंग मशीन से एक होल करके उस पे फंसा सकते हैं। यहाँ पे वायर एंड तक नहीं पहुंच रहा है तो मैंने एक साइड पे और पंचिंग मशीन से होल किया और उसके एंड की जो नॉब है उसको इस पे स्टिक कर दिया। Now marker से मैं इस पे लेबल कर दूंगी कि ये मेरे बेटे के टॉय कार का चार्जर है। इस तरह से मैं बाकी के सारे जितने भी लेबल्स हैं उनको लेबल एंड फोल्ड करके रख दूंगी। अब इन सब को रखने के लिए मैंने एक ये टिन का बॉक्स लिया है जिसके चारों तरफ पेपर रैप करके गुगली आई लगा दिया है और कुछ ह्यूमन फेस देने की कोशिश की है। इसके अंदर डाल दिया है। तो जब भी मुझे Cable की ज़रूरत होती है मैं यहीं से यूज़ कर लेती हूँ। इसको आप अपने ड्राइंग रूम, लिविंग रूम या इवन बेडरूम में डेकोरेट कर सकते हैं। इसमें कुछ नया नहीं है कि आंवले में बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है और वो हमारी इम्यूनिटी बिल्ड करता है, तो हम उसका पिकल, कैंडी एसेट्रा बनाते हैं। लेकिन जब हम उसको पानी में बॉईल करते हैं तो उसके सारे न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो आंवले को बॉईल करने के लिए चाहे आप कैंडी बना रहे हो या पिकल, हम इसको ऑयल में भी बॉईल कर सकते हैं। उसके लिए आप सारे आंवले को मस्टर्ड ऑयल से कोटिंग कर दीजिए, क्योंकि हम पिकल भी उसी का बनाते हैं, इसलिए मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। इसको आप कुकर में डाल के करीबन 50 ml के अराउंड आप इसमें और मस्टर्ड ऑयल डाल दीजिए और फिर इसको गैस पे धीमी आंच में हम गरम करेंगे। ये जो ऑयल आप यूज़ कर रहे हैं इसको आप वापस पिकल में डालने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो कुकर को एकदम धीमी आंच में 15 मिनट के लिए रख दीजिए। गैस को बंद करके ठंडा होने दीजिए। जब आप कुकर खोलेंगे, मैं आपको एक आंवला कट करके दिखाती हूँ। ये एग्जैक्टली वैसे ही लग रहा है जैसे आपने पानी में बॉईल किया है। और इसको आप ज़रा सा प्रेस कीजिए, इसकी सारी कलियां सेपरेट हो जाएंगी। अभी ये थोड़ा गर्म है, हम इसको ठंडा होने के बाद अच्छे से निकाल लेंगे। आप पिकल बनाने के लिए, कैंडी बनाने के लिए, जिसके लिए चाहे यूज़ कीजिए। मैंने ये मेथड अभी रिसेंटली मेरी मम्मा से सीखा है, क्योंकि शादी के पहले तो मुझे खाना बनाने में ज़रा सा भी इंटरेस्ट नहीं था।
कॉम्पैक्ट पाउडर जो होते हैं उसके अंदर आपने देखा होगा इस तरह के मिरर होते हैं और ये बॉक्स खाली होने के बाद हम इनको फेंक देते हैं। तो मैंने क्या किया, जो पुराने बॉक्स था उसका मिरर निकाल के एक इस तरह से क्राफ्ट पेपर के पीछे चिपका दिया। अब ये इतना स्लीक है और लाइट वेट है कि इसको आप अपने वॉलेट में चिपका सकते हैं या इवन वॉलेट के अंदर सिंपली रख सकते हैं। यकीन मानिए बहुत ही बड़ा लाइफ सेविंग हैक है। मोस्टली जब होता क्या है कि हम किसी पार्टीज वगैरह में जाते हैं या इवन ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं या इवन कार में कहीं भी हम जाते हैं, हमारी लिपस्टिक फैल गई या काजल स्प्रेड हो गया, तो अगर हमें ऐसा फील हुआ कि कुछ तो गड़बड़ हुआ तो हम आसानी से पर्स से ये छोटा सा मिरर निकाल के चेक कर सकते हैं और उसको ठीक कर सकते हैं। कई बार खाना खाते समय हमारे फेस में कुछ लग जाता है तो वो तो और एम्बैरेसिंग हो जाता है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि ये हैक आपको कैसा लगा। डोर मैट या फ्लोर मैट हम एवरी डोर के पास, वॉशरूम के पास, एंट्रेंस के पास, बालकनी में सभी जगह यूज़ करते हैं। और जब ये गंदे हो जाते हैं तो उनको हमें धोना ज़रूरी है, वरना फ्लोर साफ होने की बजाय और गंदा हो जाएगा। लेकिन वॉशिंग मशीन में स्ट्रिक्टली लिखा होता है कि आप डोर मैट वॉश नहीं कर सकते और ये बहुत गंदे होते हैं, हैवी होते हैं, तो हैंड वॉश तो आप भूल ही जाइए। उसके लिए ट्रिक ये है कि आप डोर मैट को पहले पानी में भिगा के उसकी सैंड और डर्ट अच्छे से निकाल दीजिए। वॉशिंग मशीन में धोना इसीलिए मना होता है कि डोर मैट में बहुत गंदगी और सैंड होती है जो हमारी वॉशिंग मशीन को खराब कर देती है। वॉश करने के बाद आप इसको नॉर्मल लोड में धो सकते हैं। इसके साथ ध्यान रखिए कि आप बाकी के कपड़े या बेडशीट ना डालें, क्योंकि डोर मैट है तो ज़्यादा गंदी है तो बाकी कपड़े को ये खराब कर देगी। सर्दियों में आपने नोटिस किया होगा कि दही नहीं जमती। हम सर्दियों में दही तो कम खाते हैं, लेकिन कोई डिश बनाना हुआ जैसे इंस्टेंट इडली, बिरयानी, तो हमें दही चाहिए। और अगर दही ठीक से नहीं जमा है तो उसका अच्छे से टेस्ट नहीं आता। दही जमाने के लिए मैं यहाँ कुछ हैक शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले दही जमाने के लिए आप कांच का बर्तन यूज़ कीजिए, उसमें बहुत अच्छे से दही जमता है। रीज़न कि वो इंसुलेटर है तो दूध काफ़ी देर तक गर्म रहता है। दूसरा, दूध जब आप उसमें ले रहे हैं तो बर्तन में कभी भी पूरा ऊपर तक दूध ना भरें, मतलब दही उतना जमाएं कि ऊपर कम से कम एक आंगुल की जगह हो।
नाउ दूध गर्म होना चाहिए इतना कि आप उसमें जब फिंगर डालें तो आप लगभग 1 मिनट तक रख सकें, आपको तकलीफ ना हो। नाउ जब आपको ये दही वाला दूध रखना है तो हमेशा स्टैंड के ऊपर रखिए। अगर आप फ्लोर में डायरेक्टली रख लेंगे तो बर्तन और जल्दी ठंडा होगा और दूध भी ठंडा हो जाएगा। नाउ जब इसमें आप जामन डाल रहे हैं तो 1 चम्मच डायरेक्ट ना डालिए, इसको थोड़ा सा ना मिक्स कर लें, जिससे वो लिक्विड फॉर्म में हो जाएगा तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा जामन। और उसको डाल के थोड़ा सा इस तरह से पूरे मिल्क में मिक्स कर दीजिए। नाउ इसको आप लिड से कवर कर दीजिए, थोड़ा सा स्पेस छोड़ के, क्योंकि सर्दी है तो मे भी ये अच्छे से अभी भी ना जमे। तो इसके ऊपर एक दूसरा बर्तन रखिए, कोई भी बैम्बू का, प्लास्टिक का, जो भी आपको रखना है, और इसके ऊपर एक गर्म कपड़ा जैसे कि टॉवल या बेडशीट या इवन कोई ओल्ड ब्लैंकेट हो, उससे कवर कर दीजिए। यकीन मानिए दही आपका एकदम सॉलिड मक्खन की तरह जमेगा। आप ये ट्रिक यूज़ कीजिए और आप मुझे नेक्स्ट वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपके यहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा लो रहता है तो आप ये पूरे अपरेटस को ऐसी जगह रखिए जहाँ पे धूप आती हो, चाहे सुबह या शाम, और जब धूप आती है उसी समय आप दही जमाइए, मतलब डे टाइम में। डे टाइम का टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा रहता है तो दही जमाने में आसानी होती है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। आप इन हैक्स को ट्राई करके देखिए। अगर आपके लिए ये वर्किंग है तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके फीडबैक तो जरूर ही दीजिएगा। मिलते हैं जल्द ही अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए you take care of yourself, your happiness and definitely your beautiful family. तब तक के लिए बाय बाय।